हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है बबली किचन में। फ्रेंड्स, आज मैं अष्टमी और navami prasad की रेसिपी लेके आई हूँ, जो है suji ka halwa और मसाले वाला चना, जो बहुत ही टेस्टी भी लगता है और सब लोग अष्टमी नवमी के दिन घर में बनाते हैं माता रानी को भोग लगाने के लिए। तो आइए इसकी रेसिपी शुरू करते हैं।
suji ka halwa बनाने के लिए सबसे पहले हम एक पैन गरम करेंगे और इसमें डालेंगे देसी घी। तो यहाँ पे मैंने लिया है वन थर्ड कप देसी घी। इसको डाल के मेल्ट होने देते हैं पहले। मेल्ट हो जाने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे सूजी, जो मैंने लिया है हाफ कप। तो सूजी का परफेक्ट halwa बनाने के लिए मेजरमेंट का ध्यान आप ज़रूर रखिएगा। आधा कप सूजी में वन थर्ड कप मैंने घी डाला है। इस हलवे में थोड़ा घी ज़्यादा पड़ता है, तभी बनता है एकदम परफेक्ट भंडारे वाला suji ka halwa. और इसको अब हम लगातार गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेंगे। फ्लेम को मीडियम रखा है मैंने और इसको लगातार चलाते हुए भून लेते हैं। लगातार चलाते हुए इसको मैंने अभी एक से दो मिनट तक भून लिया है और आप देख सकते हैं कि इसमें थोड़ा-थोड़ा कलर आना शुरू हो गया है। तो इसको और अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक हमको भूनना है। अच्छा halwa बनाने के लिए अच्छा भूनना बहुत ज़रूरी है। और फ्रेंड्स, जैसे हम भूनते जाएंगे आप देखेंगे कि जो घी जो है सेपरेट होने लगा है। तो इसको और भून लेते हैं। अब इसमें बहुत ही अच्छा कलर आ चुका है। बस इसको हम थोड़ी देर तक, लगभग एक मिनट तक और भून लेंगे, जिससे और भी अच्छा कलर आ जाएगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हम इसमें ऐड करेंगे कुछ ड्राई फ्रूट्स। तो ड्राई फ्रूट्स में मैंने लिया है बादाम और काजू को बारीक काट के। आप चाहें तो इसमें पिस्ता भी डाल सकते हैं, किशमिश भी डाल सकते हैं। इसको यहाँ पर डालना बहुत ज़रूरी है क्योंकि थोड़ा सा वो भी क्रंची हो जाएगा और बहुत ही अच्छी खुशबू आने लगेगी, क्योंकि उसको भी हम भून लेंगे। तो अब इसमें फाइनली अच्छा कलर आ चुका है, आप देख सकते हैं। हमको बिल्कुल वैसा ही भूनना है, इसी कलर का। तो अब फ्लेम को लो कर देंगे कि जले ना। और यहाँ पे हम पानी ऐड करेंगे। तो पानी मैंने लिया है एक कप और एक कप और डालेंगे पानी। तो ध्यान रखेंगे जितना हम सूजी लेंगे उसके चार गुना पानी डालना है। तो आधा कप मैंने सूजी लिया था, तो दो कप पानी भर के डाल देंगे। तो इससे halwa बहुत ही परफेक्ट बनेगा। अब इसको बॉयल होने देते हैं। अब इस उबाल आना शुरू हो गया है। फ्लेम को मैंने यहाँ पे हाई कर दिया है और अब इसमें हम चीनी ऐड करेंगे। तो चीनी जिस कप से सूजी लिया था आधा कप, उसी कप से मेजरमेंट करके आधा कप मैं चीनी डाल रही हूँ इसमें। आप इसमें चाहे तो थोड़ा चीनी और भी बढ़ा सकते हैं। और अब चीनी मिक्स करेंगे। जैसे चीनी मिक्स होगा ये थोड़ा मेल्ट होके और भी पतला हो जाएगा। तो इसको गाढ़ा होने तक पकाना है हमको। लेकिन फ्रेंड्स, इस टाइम थोड़ा ध्यान रखेंगे क्योंकि इसमें से बहुत छींटे आते हैं और हाथ जलने का डर रहता है। तो अच्छी तरह से ऐसे मिक्स कर लिया मैंने और अब इसको हम ढक देंगे थोड़ी देर तक क्योंकि इसमें से छींटे आ रहे हैं।
दो मिनट के बाद कवर हटा लेंगे और अभी ये थोड़ा गाढ़ा हो चुका है क्योंकि सूजी ने पानी को एब्जॉर्ब कर लिया है। और ढकने से एक और फ़ायदा होता है कि सूजी के जो दाने हैं एकदम बड़े बड़े फूल जाते हैं खूब अच्छे से। तो इसको हम ऐसे ही मीडियम फ्लेम पे और गाढ़ा कर लेंगे क्योंकि थोड़ा सा अभी ये पतला है। अभी ये अच्छा गाढ़ा हो चुका है तो अब इसमें हम फ्लेवर के लिए इलायची पाउडर डालेंगे। तो चार से पाँच इलायची का मैंने पाउडर बना लिया था, वो डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है halwa में। और फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं ये इतना गाढ़ा हो चुका है तो बस अब इससे ज़्यादा हम नहीं पकाएँगे, क्योंकि अगर बहुत ज़्यादा इसको हम गाढ़ा कर लेंगे तो ठंडा होने के बाद ये और जमता है। तो फ्लेम को ऑफ़ कर दिया मैंने और इसको एक बार ऐसे चला देंगे। और इस मेज़रमेंट से अगर आप halwa बनाएँगे तो ये ठंडा होने के बाद भी जमेगा नहीं और चिपचिपा सा नहीं बनेगा। ये बहुत ही अच्छा एकदम रवेदार और एकदम खिला खिला halwa बनके तैयार होगा। देखिए फ्रेंड्स, हमारा बहुत ही सुपर टेस्टी suji ka halwa बनके तैयार हो गया है, एकदम खिला खिला और रवेदार suji ka halwa बना है। तो एकदम परफेक्ट, आप इसको बनाएं, भोग लगाएं माता रानी को। मसाले वाला चना बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक कप लाल चना लिया था। इसको चार घंटे तक पानी में भिगा के रख दिया था और पानी से अलग करके अभी ले लिया है। तो ये अच्छे से फूल चुका है। अब इसको बॉईल करना है। तो एक कुकर में हम इसको डाल के उबाल लेंगे। कुकर में मैंने चना को डाल दिया है। अब इसमें हम पानी ऐड करेंगे। तो पानी हम उतना ही डालेंगे जितना कि चना अच्छे से डूब जाए, उसके लेवल तक पानी डालना है, बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे। और इसमें नमक डालेंगे। तो नमक मैंने डाला है वन टीस्पून। नमक यहाँ पे इसलिए डालेंगे कि चना के अंदर तक नमक का टेस्ट चला जाएगा और अच्छा लगेगा। और अब ढक्कन लगा के इसको बंद करके बॉईल कर लें। तो इसको हम दो सीटी हाई फ्लेम पे आने तक उबालेंगे। उसके बाद फ्लेम को कम करके, लो करके पाँच मिनट तक पकने देंगे। इससे चना अच्छे से पक जाएगा। अभी अच्छे से कुकर जो है ठंडा हो गया है, प्रेशर निकल गया है, तो इसको खोल के चेक कर लेते हैं। तो अच्छे से उबला कि नहीं इसको एक बार चेक कर लेंगे। चना के दाना को ऐसे दबा के देख लेंगे तो अच्छे से ये उबल चुका है। तो अब हम sukha chana इसका बना लेते हैं। मसाले वाला चना बनाने के लिए सबसे पहले हम उसका मसाला तैयार कर लेंगे। तो एक बाउल में डालेंगे टू टीस्पून जीरा और धनिया पाउडर, वो मैंने मिक्स रखा था। वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, मिर्च आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून गरम मसाला और वन टीस्पून आमचूर पाउडर, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है उसमें। और अब ऐड करेंगे हाफ टी स्पून नमक, क्योंकि नमक हमने पहले भी डाला था चना में, इसलिए स्वादानुसार डालें। और अब इसमें थोड़ा पानी डाल के इसका एक पेस्ट तैयार कर लेंगे।
दो तीन चम्मच पानी डाल के मैंने इसका पेस्ट तैयार कर लिया है। तो इस रेसिपी में ये मसाला बनाना बहुत ज़रूरी है, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है।
चना बनाने के लिए एक पैन
रख के मैंने गरम कर लिया और इसमें अब डालेंगे टू टेबल स्पून मस्टर्ड ऑयल। तो चना हमेशा मस्टर्ड ऑयल में बनाएं, इससे बहुत ही अच्छा टेस्टी बनता है। वन टीस्पून डालेंगे जीरा और हरी मिर्च दो डालेंगे बीच से कटी हुई, और इसमें थोड़ा सा कलर आने तक इसको हम पकने देंगे। जैसे ही जीरा चटकने लगेगा इसमें हम मसाला ऐड करेंगे। तो जो हमने मसाला पहले से घोल के रखा था वही इसमें हम डालेंगे और भूनेंगे थोड़ा सा। सावधानी से डालें जिससे कि इसमें से छींटे ना आए, और फ्लेम को लो करके खुशबू आने तक मसाला को भून लेना है। यहाँ पे
मसाले से अच्छी खुशबू
शुरू हो गई है तो इसको एक मिनट से ज़्यादा नहीं भूनेंगे क्योंकि जलने लगता है। तो अब इसमें हम उबला हुआ काला चना ऐड करेंगे और पानी अलग करके बस चना डालना है क्योंकि हम यहाँ पे sukha chana बना रहे हैं। और इसको अब ऐसे ही लगातार चलाते हुए इसका जो पानी है थोड़ा सा वो भी सुखा लेंगे हम। तो इसको हम मीडियम फ्लेम पे ऐसे ही भूनते हुए सुखा लेते हैं। हम लगातार मसाले को ऐसे भूनते हुए सुखा लेंगे जिससे कि चना के ऊपर अच्छे से एक कोटिंग हो जाए, एक लेयर लग जाए मसाले का। इससे काफ़ी टेस्टी लगता है। और टेस्ट को बढ़ाने के लिए थोड़ा सा धनिया पत्ता बारीक कटा हुआ हम इसमें डाल लेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही टेस्टी लगता है। ये पूड़ी के साथ, पराठे के साथ भी आप ऐसे भी बना के खा सकते हैं। तो लीजिए, हमारा sukha chana बन के तैयार हो गया है। टेस्टी चना आप बनाएं और माता रानी को भोग लगाएं।
तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और बेल आइकन भी दबाएं जिससे कि मेरे वीडियो के सारे नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके और कमेंट्स ज़्यादा से ज़्यादा दें।